दोस्तों बोलीवूड में करियर बनाना बेहधी कठिन काम होता है जो सबके बसकी बात नहीं होती कड़ी महनत और लगन के बाद या कुछ गलत तरीके से जाकर बनता है बोलीवूड में करियर हर अभिनेत्री को अपने करियर के शुरुवात करने के लिए किसी न किसी बात का समझोता करना ही पड़ता है यदि किसी अभिनेत्री का करियर बीच में रुका हो या आगे नहीं बढ़ रहा हो तो में समझोते के दम पर अपने करियर को आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं और काम्याब भी हो जाती हैं अब अगर हम बात करें बॉलिवूड की मशूर अभिनेतरी एश्वरे राई की तो उनके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ बॉलिवूड में कास्टिंग काउच का जिक्र कई बार अभिनेतरियों ने किया है लेकिन सबसे अधिक संगीन मामला जो था वो बॉलिवूड की मशूर अभिनेतरी एश्वरे राय का मामला था कुछ लोगों ने ये दावा किया था कि अपने करियर के लिए एक निर्देशक के साथ एश्वरय राय हम बिस्तर हुई थी पता दें कि फिल्म ताल के बूरी तरह फ्लॉप होने के बाद एश्वरय का करियर थमसा गया था दीरे दीरे उनकी सभी फिल्में फ्लॉप होने लगी यहां तक कि उन्हें बॉलिवूड में फिल्में मिलना भी बंध हो गई थी इसके कुछ समय बाद बॉलिवूड की सबसे हिट फिल्म हम दिल देचुके सनम में एश्वरय राय दिखी जिसमें उनके साथ सलमान खान ने अभिने किया था इस फिल्म में उस वक्त की कई बड़ी अभिनेत्रियों को काम करने का मौका मिला जिनमें महीमा चोधरी मनीशा कोईराला सामिल थी लेकिन इन सब को चोड़कर एश्वरय राय लेड रोल में नजर आई हालांकि बाद में शक्ति कपूर ने इस बात के लिए मना किया और इस बयान के लिए माफी भी मांगी इस फिल्म के समय एश्वरय के बॉइफरेंड सलमान ने निर्देशक शुबास गई को तपड़ भी मारा था जिससे लोगों का शक यकीन में बदल गया था तो दोस्तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज हमारी इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर कर दें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें धन्यवाद